डियर स्टूडेंट, लास्ट लेक्चर में हमने बात की थी writing chemical formula. Chemical formula को लिखने के लिए कौन-कौन से बेसिक रूल्स हैं उनको हमने जाना था। तो आज हम जानेंगे formula of simple compounds. Simple compounds के हम फार्मूला कैसे लिखते हैं। The simplest compounds which are made of two different element are called binary compound. ऐसे कंपाउंड्स जो केवल दो डिफरेंट एलिमेंट की आपस में जुड़ने से मिल, अ, बने रहते हैं उनको बाइनरी कंपाउंड बोलते हैं। Valencies of some ion are given in table 3.6। You can use these to write formulae for compounds. तो यहाँ पर आपको टेबल 3.6 में बहुत सारे <clears throat> जो आयन्स हैं उनकी वैलेंसीज दी गई है। While writing the chemical formula for compound we write the constituent element and their valencies as shown below. Then we must cross over the valencies of the combining atom. तो हमें एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम देखें हाइड्रोजन क्लोराइड का अगर हमने फार्मूला लिखना है तो सबसे पहले हम उनके सिंबल्स को लिखेंगे और उनकी वैलेंसीज को लिखेंगे। हाइड्रोजन की वैलेंसी उसके नीचे पे और जो क्लोरीन है उसकी वैलेंसी नीचे पे। और इसके बाद हमें देखना है कि जितनी वैलेंसी है वो क्या करे, वो एक दूसरे को बैलेंस करे। उससे अगर हम दूसरे वाले को मल्टीप्लाई कर देंगे तो तब भी हमारा फॉर्मूला आ जाएगा। तो यहाँ पर दोनों की जो वैलेंसी है वो कितनी है, वन वन है। अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें वन एच और वन सी एल मिलेगा। तो इसलिए जो फॉर्मूला मिलेगा वो क्या मिलेगा हमें, एच सी एल। ऐसे ही आपको दिया है फार्मूला ऑफ हाइड्रोजन सल्फेट। अगर हम बात करें इनकी वैलेंसी की तो हाइड्रोजन की वैलेंसी वन होती है और जो सल्फ़र है उसकी वैलेंसी कितनी होती है, टू होती है। अगर हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे एच को तो हमारा जो फॉर्मूला निकल के आएगा वो आएगा एच टू एस। ऐसे ही आपको तीसरा एग्जांपल दिया गया है कार्बन टेट्रा क्लोराइड, कार्बन और टेट्रा क्लोराइड। तो यहाँ पर कार्बन की वैलेंसी होती है फोर और क्लोरीन की कितनी होती है वन। अगर हम इनकी वैलेंसी से क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो जो फार्मूला निकल के आएगा वो सी और सी एल को हमने फोर से मल्टीप्लाई किया तो C C L four. For magnesium chloride we write the symbol of magnesium, symbol of cation M G two plus first, followed the symbol of anion C L minus, then their charges are criss cross to get the formula.
तो क्या होता है, जो आयनिक कंपाउंड्स होते हैं उनको लिखने के लिए सबसे पहले जो आयन मेटल है उसको पहले लिखना होता है और फिर जो नॉन मेटल है उसको बाद में लिखना होता है। तो यहाँ पर हम मैग्नीशियम को पहले लिखेंगे, क्लोरीन को बाद में लिखेंगे, फिर उनके चार्जेस को लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर चार्ज प्रेजेंट हैं दोनों में और हम चार्ज से ही क्रिस क्रिस क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। तो मैग्नीशियम में जो चार्ज है वो टू प्लस का है, अगर हमें केवल टू से मल्टीप्लाई करना है सी एल को, और सी एल में जो चार्ज है वो माइनस वन का है। माइनस वन से अगर हम एम जी को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ही आएगा और जो फार्मूला है वो क्या है निकल के आएगा M G C L two. Thus in magnesium chloride there are two chloride ions for each magnesium ion. The positive and negative charge must balance each other and the overall structure must be neutral. तो इस प्रकार से क्या होता है, मैग्नीशियम क्लोराइड में जो क्लोरीन आयंस हैं उनके नंबर कितने हैं, टू हैं, यानी कि टू क्लोराइड आयंस यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं मैग्नीशियम के दो प्लस चार्जेस को निगेटिव करने के लिए। इसलिए जो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज होता है इसमें, इस कंपाउंड में वो क्या बनाता है इसको, वो जीरो हो जाता है और जो ओवरऑल जो स्ट्रक्चर है मैग्नीशियम क्लोराइड का वो न्यूट्रल होता है। ठीक है। Note that in the formula the charges on the ions are not identicated. यहाँ पर क्या होता है कि जब भी हम फार्मूला लिखते हैं तो उनके चार्जेस को लिखना ज़रूरी नहीं होता है। कुछ और एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। फार्मूला ऑफ एल्यूमिनियम ऑक्साइड और एल्यूमिनियम ऑक्साइड की अगर हम बात करें तो एल्यूमिनियम के जितने आयंस हैं, कितने आयंस होते हैं चार्जेस, थ्री प्लस, और ऑक्सीजन में टू नेगेटिव होते हैं। तो अगर हम इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो जो फार्मूला आएगा A L two O three आएगा। टू क्यों आया, क्योंकि ऑक्सीजन के जो चार्जेस हैं कितने हैं वो माइनस टू, और हम्म, इस वजह से हमने टू से ए एल को मल्टीप्लाई किया है और जो एल्यूमिनियम के चार्जेस है उससे हमने ओ को मल्टीप्लाई किया है। दूसरा है आपका कैल्शियम ऑक्साइड। कैल्शियम ऑक्साइड में सी ए के पास two charge, two positive charge है और ऑक्सीजन के पास टू नेगेटिव चार्ज है। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो सिंपल फार्मूला आ जाएगा C A O. C A O क्यों आया, C A two O O two. अगर ऐसा हम फार्मूला लिखते तो ये कोई फार्मूला नहीं हुआ, क्योंकि दोनों के चार्जेस क्या हैं, बराबर हैं, इक्वल है। तो अगर हम इनको कट करेंगे तो ये वन से कट हो जाएंगे, तो वन को हम लिखेंगे नहीं, बट सिंपली हम इसको फार्मूले को कैसे लिख लेंगे, सी ए ओ।
Formula of sodium nitrate sodium nitrate के पास अगर हम बात करें सोडियम के पास कितना चार्ज है? प्लस वन और नाइट्रेट के पास कितना है? माइनस वन तो सिंपल फार्मूला आ जाएगा N A N O three sodium और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की अगर हम बात करेंगे तो कैल्शियम के पास दो और ओ एच के पास कितना चार्ज है? माइनस वन तो टू जो चार्ज है उससे हमने ओ एच को मल्टीप्लाई करना है। ओ एच जो है वो अलग अलग एलिमेंट हैं, ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन। तो जो इसके बाहर से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो वो इसके ब्रैकेट के बाहर आना चाहिए। Note that the formula of calcium hydro hydroxide is C A O H whole twice not C A O H two. ऐसा नहीं होगा बोला है। We use bracket when we have two or more of the same ion in the formula. अगर हमारे पास दो या दो से अधिक आयन किसी फार्मूला में है सेम, तो उसके लिए हम ब्रैकेट का यूज़ करते हैं। Here the bracket around O H with the subscript two indicate that there are two hydroxyl groups join to one calcium atom. तो यहाँ पर जो ब्रैकेट है वो हमें बता रहा है कि दो हाइड्रोक्सिल ग्रुप एक सी ए ग्रुप के साथ, एक कैल्शियम ग्रुप के साथ क्या है, अटैच है। In other word there are two atoms each of oxygen and hydrogen in calcium hydroxide. ठीक हो गया, यानी कि अगर हम दूसरे शब्दों में बोले तो कैल्शियम के साथ क्या है, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन जो है वो दो दो नंबर में प्रेजेंट हैं। फार्मूला ऑफ सोडियम कार्बोनेट, अगर सोडियम कार्बोनेट की बात करें तो इनके चार्जेस पे डिपेंड करता है। एन ए के पास कितना चार्ज है, प्लस वन, और सी ओ थ्री के पास माइनस टू चार्ज है। तो यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई अगर हम करते हैं तो ये क्या हो जाता है, N A two C O three. In the above example bracket are not needed it there is only one ion present, क्योंकि यहाँ पर केवल वन आयन है, ऑक्सीजन आयन है, कार्बन आयन नहीं है। इन the formula आपका दिया है अमोनियम सल्फेट का एन एच फोर का जो चार्ज है वो प्लस है और एस ओ फोर का ट्वाइस नेगेटिव है। तो फार्मूला क्या आ जाएगा, N H four whole twice और एस ओ फोर। ऐसे यहाँ पर क्वेश्चन दिए गए हैं, write down the formulae of sodium oxide, aluminium chloride, sodium sulphate. तो इसको आप हम इस टेबल की हेल्प से, यहाँ पर आपको टेबल दी गई है 3.6, तो उस बेसिस पे आप बना सकते हैं क्या इनके फॉर्मूली। तो ये लेक्चर यहाँ पर कंप्लीट होता है, इससे आगे हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.